Hi everyone, this is Swati, your English educator from Magnet Brains. और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Tenses की एक्सरसाइजेस। अब Tenses पे मैंने देखा था बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए थे कि मैम हम लोगों को जो सिंपल प्रेजेंट टेंस है उसमें थोड़े डाउट्स हैं, या जो पॉजिटिव केस होता है उसको जब आप अप्लाई करते हो स्पेशली Tenses में तो उसमें डाउट्स हैं। तो अभी आपके जितने भी डाउट्स होंगे ना वो हम क्लियर करेंगे। कैसे क्लियर करेंगे? जैसे हम प्रेजेंट परफेक्ट की एक्सरसाइज कर रहे हैं या सिंपल प्रेजेंट की एक्सरसाइज कर रहे हैं, दैट टू आपकी क्लास के हिसाब से होने वाली है, तो उस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को मैं एक बार और रिवाइज करा दूंगी, ठीक है? तो आपकी एक्सरसाइज भी हो जाएगी और आपका रिविजन भी हो जाएगा। तो let's begin guys. So class fourth की हम जो अभी एक्सरसाइज कर रहे हैं उसमें पहला क्वेश्चन है identify verbs in the following sentences and indicate the tense of each, ठीक है? अब आइडेंटिफाई द वर्ब। अब मैं ना इसमें एक एग्जांपल बताती हूँ आपको। अगर मैंने लिखा यहाँ पे जैसे कि आई ईट एप्पल्स, अब इसमें मेन वर्ब कौन सा है मेरा? मेरा मेन वर्ब है, मेरा मेन वर्ब है ईट। ईट मतलब खाना। अब हमने पढ़ा है कि वर्ब के थ्री फॉर्म्स होते हैं, कौन कौन से? एक फॉर्म होता है आपका लाइक सिंपल, जो आपका पार्ट प्रेजेंट फॉर्म होता है, ठीक है? एक होता है आपका प्रेजेंट फॉर्म, एक होता है आपका पास्ट फॉर्म और एक होता है पास्ट पार्टिसिपल। क्या बोलते हैं इसको हम? पास्ट पार्टिसिपल, ठीक है? अब यहाँ पे प्रेजेंट फॉर्म को हम बोलते हैं we one, past form को हम you know you can name it like V two और पास्ट पार्टिसिपल को हम we three बोलते हैं। अब ये इसीलिए बोलते हैं क्योंकि हम पूरे टाइम इतना बड़ा बड़ा नहीं लिख सकते, इसीलिए वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का सेकेंड फॉर्म एंड वर्ब का थर्ड फॉर्म। कूल। नाउ अगर ईट मतलब होता है खाना, ठीक है, तो ईट फर्स्ट फॉर्म है, खाता हूं, ये प्रेजेंट फॉर्म है। जब मैं पास्ट के लिए जाऊंगी तो ये क्या बन जाता है? ये बन जाता है एट। और जब मैं जाती हूँ परफेक्ट फॉर्म में या पार्टिसिपल फॉर्म में तब ये बन जाता है ईटन, ठीक है। तो हमको क्या पता है कि अगर हमारा सेंटेंस प्रेजेंट टेंस का है, मतलब प्रेजेंट टाइम का है, जिसमें हो सकता है simple present, present continuous, present perfect या present perfect continuous, not present perfect और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, लेकिन अगर सिंपल प्रेजेंट का है या प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है तो हम फर्स्ट फॉर्म ही लेते हैं। कंटिन्यूअस में ऑब्वियसली क्या आ जाता है? आईएनजी आ जाता है, ये हम ऑलरेडी समझ चुके हैं। अगर ये आ रहा है मतलब आपका टेंस कौन सा है? पास्ट का है। और अगर ये आ रहा है तो हमको अब इसमें क्या देखना होता है?
हमें ये चीज पता है कि जब भी हम परफेक्ट टेंस पढ़ते हैं, परफेक्ट टेंस में कौन सा वर्ब लगता है? हैज या हैव या हैड। ये हमें पता है, हैज लगेगा या हैव लगेगा या हैड लगेगा, ठीक है। तो अगर इसके आगे मान लो हैज है तो ये हो जाएगा, हैज है या हैव है तो ये हो जाएगा कि आप प्रेजेंट की बात कर रहे हो। हैज है या हैव है, लगा लिखा है मान लो हैज ईटन या हैव ईटन, तो ये प्रेजेंट की बात कर रहा है। अगर लिखा हुआ है मान लो हैड ईटन, इसका मतलब हम पास्ट की बात की पास्ट की बात कर रहे हैं। और अगर विल हैव ईटन लिखा है, विल आ गया तो हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं, ठीक है। इतना क्लियर है। तो अब जो हमें क्वेश्चंस दिए हैं उसमें हमको देखना है कि भाई हमारा मेन वर्ब कौन से फॉर्म का है, and accordingly we'll have to understand, ठीक है। चलो let's begin. The cow gives us milk. अब यहाँ पे कौन सा वर्ब है, देखो सब्जेक्ट क्या है हमारा, काउ है। काउ काम कर रही है, क्या काम कर रही है, देने का काम कर रही है, ये है हमारा मेन वर्ब गिव्स। अब गिव्स गेव या गिवन तो है नहीं, गिव में अब मैं यहाँ पे लिखती हूँ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का सेकंड फॉर्म और वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो गिव का जो होता है ये प्रेजेंट फॉर्म है, पास्ट फॉर्म है गेव, और वर्ब का जो थर्ड फॉर्म है वो होता है गिवन। तो यहाँ पे ये क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, काउ गिव्स अस मिल्क। और एक और चीज, अगर आपके वर्ब में एस लगाए तो तो भाई एकदम आंख बंद करके समझ लेना ये एक सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस है, क्योंकि सिर्फ सिंपल प्रेजेंट में हमारे वर्ब में एस लगता है। यहाँ पे हमको टेंस का टाइप नहीं बताना है, हमको सिर्फ बताना है कौन सा टेंस है, तो ये है present tense. Clear? Second question देखते हैं, the tiger killed the rabbit. किसकी बात कर रहे हैं हम, टाइगर की। टाइगर ने क्या किया, मार डाला भाई, किल्ड, किल्ड द रैबिट। अब हम किल की जब बात करते हैं, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है किल और सेकेंड फॉर्म होता है किल्ड और थर्ड फॉर्म होता है किल्ड। तो यहाँ पे किल्ड हम जो बोल रहे हैं, हैज और हैव तो आ नहीं रहा है, तो थर्ड फॉर्म हो नहीं सकता। थर्ड फॉर्म में क्या आएगा, या तो हैज आएगा, या तो हैव आएगा, या तो हैड आएगा, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं किल्ड की, मतलब ये कौन सा टेंस हुआ, ये हो गया आपका पास्ट टेंस, ठीक है। ऑल ओके, आगे बढ़ते हैं। The army ran after the terrorist. Okay, the army मतलब जो आर्मी थी, जो फौज थी हमारी, ran after the terrorist, terrorist के पीछे भागी। अब यहाँ पे रैन, रैन कौन सा फॉर्म है? देखो फर्स्ट फॉर्म क्या होता है? रन। सेकेंड फॉर्म क्या होता है? रैन। और थर्ड फॉर्म क्या होता है? अगेन रन होता है, लेकिन क्या हैज और हैव आ रहा है? नहीं आ रहा है, तो इसकी तो सोचना ही नहीं है। रैन कौन सा फॉर्म है? पास्ट का फॉर्म है, तो यहाँ हम क्या लिख देंगे? Past. She will come here on Monday. अरे भाई आपका कौन सा हेल्पिंग वर्ब आया? विल आ गया। विल कौन सी चीज को बताता है? That we are talking about future time. तो जैसे ही विल आ गया तब तो मतलब सोचना ही नहीं है, सीधे लिखना है यहाँ पे कि ये फ्यूचर का सेंटेंस है। Okay, next, he worked hard. अब देखो यहाँ पे आपका मेन वर्ब क्या है? वर्कड। वर्क का फॉर्म वन होता है वर्क, सेकंड होता है वर्कड, ठीक है। अब विल और हैव, मतलब हैव और हैज तो है नहीं, तो हम थर्ड फॉर्म में नहीं जाते, थर्ड फॉर्म भी वर्कड होता है। तो ये कौन सा हो गया? ये हो गया पास्ट का सेंटेंस, ठीक है। The donkey carried the luggage. The donkey, जो डोंकी था उसने लगेज को कैरी किया। तो हाँ, उसने किया क्या, मेन काम क्या हो रहा है यहाँ पे? कैरीड। कैरीड कौन सा फॉर्म है ये? अगर हम यहाँ बात करें फर्स्ट फॉर्म होता है कैरी और सेकंड और थर्ड फॉर्म होता है कैरीड, ठीक है। तो यहाँ पे ये कौन सा है? अगेन ये पास्ट का सेंटेंस हो गया। He is coming from college. Is, हमें पता है ये जो हमारे हेल्पिंग वर्ब होते हैं इज, एम और आर, ये हमें प्रेजेंट टाइम के बारे में बताते हैं, है ना, ये हम पढ़ चुके हैं। पास्ट का कौन बताते हैं? जो दो लोग पास्ट के बारे में बताते हैं वो होते हैं वॉज और वर। तो इज, एम, आर, यहाँ पे क्या लिखा है भाई? इज लिखा है, तो ये ऑब्वियसली प्रेजेंट टाइम का सेंटेंस है, ठीक है, ये एक प्रेजेंट टाइम का सेंटेंस है। They will be playing a cricket match. They will be playing a cricket match. Will आ गया, विल मतलब हम बात कर रहे हैं फ्यूचर की, ठीक है। यहाँ पे हमें कौन सा टेंस का टाइप है वो नहीं बताना है, हमें ओनली टेंस बताना है कि क्या टेंस का सेंटेंस है। Are we clear with this much? आगे बढ़ते हैं। ओके, अब यहाँ पे हमने डिटेल दिए, ओके, यहाँ पे हमने आंसर्स में डिटेल आंसर दिया है, इसको भी हम एक बार समझ लेते हैं। काउ गिव्स अस मिल्क, मैंने बताया था जब भी आपके वर्ब में एस लग रहा है इसका मतलब समझ जाओ कि हम सिंपल प्रेजेंट टेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है। The tiger killed the rabbit, tiger ने रैबिट को मार दिया। अब यहाँ पे ना कोई इज, वॉज, मतलब कुछ आईएनजी फॉर्म नहीं है, हैज हैव कुछ नहीं है। ये एक आपका सिंपल पास्ट टेंस है। सिंपल पास्ट टेंस में क्या होता है? सब्जेक्ट प्लस वर्ब का सेकेंड फॉर्म प्लस आपका ऑब्जेक्ट, यही हो रहा है, ठीक है। सिंपल पास्ट टेंस में क्या होता है? सब्जेक्ट प्लस वर्ब का सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, और सेम यही चीज फॉलो कर रहे हैं हम। अब यहाँ देखो, the army is running after the terrorist, यहाँ क्या फॉलो हो रहा है? सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब आ रहा है इज, प्लस वर्ब में आ रहा है आईएनजी, वर्ब में क्या आ रहा है? आईएनजी, प्लस आपका रेस्ट ऑफ द सेंटेंस। जब भी हम इज एम आर के बाद वर्ब में आईएनजी यूज करते हैं, ये होता है हमारा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। हम ये बहुत अच्छे से समझ चुके हैं कि कंटिन्यूअस टेंस मतलब क्या होता है, आईएनजी। तो आईएनजी तो आ रहा है, हो गया कंटिन्यूअस, मतलब सोचना ही नहीं है। जहां पे आपने देखा अच्छा रन रनिंग हो गया, या ब्रेक ब्रेकिंग हो गया, या कम कमिंग हो गया, वो कंटिन्यूअस टेंस है। अब कौन सा कंटिन्यूअस टेंस है तो वो हमको यहाँ पता चलेगा इज से। इज है, वॉज है, विल बी है, उससे हमें पता चलेगा कौन सा कंटिन्यूअस है। तो ये हमें पता चल गया प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। She will come here on Monday. अब क्योंकि यहाँ पे विल और कम आ रहा है, मतलब वर्ब के पहले विल आ रहा है, मतलब क्या है यहाँ पे शी मतलब सब्जेक्ट प्लस आ रहा है आपका हेल्पिंग वर्ब विल, प्लस आ रहा है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये क्या होता है प्लस आपका बाकी का सेंटेंस। विल और वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये क्या होता है? ये होता है सिंपल फ्यूचर टेंस, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस देख लेते हैं। He has worked hard. He has worked hard. अब यहाँ पे है सब्जेक्ट जो कि है मेरा ही, प्लस आ रहा है हैज, प्लस आ रहा है वर्ब का थर्ड फॉर्म। मेरे को कैसे पता ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है? क्योंकि यहाँ पे हैज है और वर्क वर्कड वर्कड होता है, तो ये थर्ड फॉर्म है, प्लस आपका बाकी का सेंटेंस। तो क्योंकि ये हैज और वर्ब का थर्ड फॉर्म आया है, ये हो गया। अब हैज मतलब प्रेजेंट, हैज का मतलब होता है प्रेजेंट, तो ये हो गया चलो प्रेजेंट, और वर्ब का थर्ड फॉर्म मतलब हम बात कर रहे हैं परफेक्ट की, ठीक है। हैज का मतलब होता है present perfect. Clear with this? तो ये हो गया present perfect tense. The donkey had carried the luggage. The donkey had carried the luggage. Had का मतलब होता है परफेक्ट टेंस। हैड का मतलब क्या होता है? आंख बंद करके समझ लो कि हैड का मतलब होता है परफेक्ट टेंस, और हैड मतलब पास्ट परफेक्ट की बात कर रहे हैं। क्या यहाँ पे कोई आईएनजी वगैरह है? नहीं है, तो सिंपल लिख दो पास्ट परफेक्ट टेंस। अगर हैज आया या सेंटेंस में हैव आया तो ये मान लो ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, बिना कोई संकोच के लिख दो present perfect tense. Until and unless अगर वर्ब जो है वो आईएनजी का फॉर्म है तब हमें लगाना पड़ेगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, ठीक है।
और सिमिलरली अगर हैड है तो ये है आपका पास्ट परफेक्ट, ठीक है, पास्ट परफेक्ट। तो यहाँ पे क्या है, हैड कैरीड है, तो यहाँ हमने लिख दिया पास्ट परफेक्ट टेंस। अब देखो, he was coming from college, continuous tense क्या होता है, आपका सब्जेक्ट प्लस या तो वॉज आएगा या वर आएगा, प्लस आपके वर्ब में आईएनजी आ जाता है। यहाँ पे आईएनजी आ रहा है तो पहले तो समझ में आ गया कंटिन्यूस है, और क्योंकि वॉज आ रहा है तो ये पास्ट कंटिन्यूस है, तो हम लिख देंगे past continuous tense. They will be playing a cricket match. अब यहाँ देखो प्लेइंग आ रहा है, आईएनजी आ रहा है वर्ब में, तो लिख दो कंटिन्यूस, और विल बता रहा है तो लिख दो फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस। सो सेंटेंस को देखते ही समझ में आता है, सेंटेंस चीख चीख के बोलता है मैं कौन सा टेंस हूं, मैं कौन सा टेंस हूं, बस समझना होता है, ठीक है। अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, change the following sentences into negative sentence. अब ये नेगेटिव सेंटेंस जो हमें करना है ये हमने बहुत अच्छे से समझा है कि जैसे अगर कोई सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब है, जैसे कि I am watching a movie, I am watching a movie. अब यहाँ पे क्या हमारे पास हेल्पिंग वर्ब है? हाँ है, हमारा हेल्पिंग वर्ब है एम। अगर तुम्हारे सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब है तो उसके बाद लगा दो नॉट, ये बन गया नेगेटिव, खत्म। अगर सेंटेंस में नेगेटिव बनाना है तो हेल्पिंग वर्ब के बाद ऐड कर दो नॉट, आपका सेंटेंस बन गया नेगेटिव, जैसे कि I am not watching a movie, okay. और अगर मुझे इसी को क्वेश्चन सेंटेंस बनाना है और अगर मेरे सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब है तो मैं इस हेल्पिंग वर्ब को सब्जेक्ट के पहले लगा दूंगी, तो ये क्या बन जाएगा, am I watching a movie, ठीक है, ये तो हमें क्लियर है। सिमिलरली अगर मान लो she was watching हो जाता तो ये हो जाता she was not watching, he is watching a movie, he is not watching a movie, very simple. बस हेल्पिंग वर्ब के बाद आपको क्या लगाना है, नॉट। लेकिन अगर मान लो कि ये हेल्पिंग वर्ब नहीं है सेंटेंस में, ठीक है, अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं है, if there is no helping verb, तब हम यूज करते हैं प्रेजेंट में या तो हम यूज करते हैं डू और डज, और पास्ट में हम यूज करते हैं डिड, ठीक है, टू मेक नेगेटिव और इंटेरोगेटिव। जैसे कि अगर मैंने लिखा है ही ईट्स एप्पल्स, अब मैं दो तरीके के सेंटेंस बताने वाली हूं, एक जिसमें आपके वर्ब में एस लगता है और एक जैसे कि मैंने मान लो यू एट एप्पल्स, एट की जगह हम लिखेंगे इज, क्योंकि अभी हम समझ रहे हैं प्रेजेंट टाइम को।
You eat apples, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात कर रही हूँ ही की, या मान लो मैं बात कर रही हूँ शी की या इट की, या कोई भी सिंगुलर जैसे स्वाति, ठीक है, मतलब अगर मैं किसी भी सिंगुलर की बात कर रही हूँ तो मेरे वर्ब में एस आता है। किस में आता है? सिंपल प्रेजेंट टाइम में आता है। अगर मुझे इसका नेगेटिव बनाना है, अगर सिंगुलर में मुझे नेगेटिव बनाना है तो मैं लिखूंगी ही, सिंगुलर के लिए मैं यूज करूंगी डज और उसके साथ मैं ऐड कर दूंगी नॉट, ही डज नॉट। अब क्योंकि डज में ऑलरेडी एस है तो मेरे वर्ब में एस नहीं आएगा। He does not eat apples, he does not eat apples, she does not eat apples, it does not eat apples. जितने भी प्लूरल हैं including I and you, I हुआ, दे हुआ या वी हुआ, ठीक है, तो अब या फिर जैसे राम एंड रोहित हुआ, राम एंड दो लोग हुए यहाँ पे, मतलब मैं अगर प्लूरल की बात कर रही हूँ इंक्लूडिंग आई एंड यू, तो मैं उसमें वर्ब में कभी एस नहीं लगाऊंगी। अब जब मुझे इसका नेगेटिव बनाना है तब मैं यूज करूंगी यू के साथ डू को, you do not eat apples, you do not eat apples, ठीक है। अच्छा, इन्हीं का अगर क्वेश्चन बनाना है तो does he eat apples, do he, do you, uh, eat apples, that's it, ठीक है। I hope we are clear with this. Let's continue with our exercise. My parents live near Chennai. My parents live near Chennai. देखो तुम्हारा सब्जेक्ट प्लूरल है, है ना, सब्जेक्ट प्लूरल है, प्लूरल को मैं प्लस एस से डिनोट करती हूँ। सब्जेक्ट प्लूरल है तो तुम्हारे वर्ब में एस नहीं आया है, ठीक है। अब इसका जब मुझे नेगेटिव बनाना है तो प्लूरल में मैं क्या यूज करती हूँ, डू। तो मैं बोलूंगी my parents do not live near Chennai. क्या लिखूंगी, my parents do not live near Chennai. I am visiting my parents tomorrow. यहाँ पे तुम्हारे पास हेल्पिंग वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब जहां होता है बस उसके बाद नॉट लगा दो। I am not visiting my parents tomorrow. They were watching TV. तुम्हारे पास हेल्पिंग वर्ब है, क्या होगा इसका negative, they were not watching TV. You have created history, you have created history. अब तुम्हारा हेल्पिंग वर्ब क्या है, हैव। हैव के बाद लगा दो not. You have not created history. I will follow you wherever you go. तुम जहां जहां जाओगे मैं तुम्हारे पीछे पीछे आऊंगा, तुम्हें फॉलो करूंगा। विल तुम्हारा हेल्पिंग वर्ब है, इसके बाद लगा दो not. I will not follow you wherever you go.
I had called you many times, मैंने तुम्हें बहुत बार कॉल किया था। तो हैड है तुम्हारा हेल्पिंग वर्ब, इसके बाद लगा देंगे हम not. I had not called you many times. We have been learning English, हम इंग्लिश सीख रहे हैं, सीखते आ रहे हैं, तो हैव के बाद लगा दो not. We have not been learning English. Sunita had been requesting for a long time, Sunita बहुत टाइम से रिक्वेस्ट कर रही थी, तो यहाँ पे हैड है तुम्हारा हेल्पिंग वर्ब, लगा दो। Sunita had not been requesting for a long time. Okay, that's it, these are our answers. Okay, are we clear with this? Helping verb जहां है उसके बाद लगाना है not. Have not, will not, had not, have not, had not. Very simple. Okay, let's move ahead. अब हमें इन क्वेश्चंस को क्वेश्चन स्टेटमेंट्स में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो जैसे है Shalini eats a lot of chocolates. Shalini singular है तभी वर्ब में लग रहा है एस। जब सिंगुलर की बात करते हैं तब हम लगाते हैं डज, और क्वेश्चन कैसे बन जाएगा, डज लगा दो पहले, फिर लाओ सब्जेक्ट को, डज शालिनी। अब तुम्हारा वर्ब जो है उसमें से एस हट जाएगा क्योंकि डज में ऑलरेडी एस आ रहा है। Eat a lot of chocolates, ठीक है। Does Shalini eat a lot of chocolates? I am listening to some songs. तुम्हारे पास यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है, इसको सब्जेक्ट के आगे लेके चले जाओ। Am I listening to some songs, और लास्ट में क्या लगा देंगे हम, क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क लगाना मत भूलना वरना पॉइंट टू फाइव मार्क्स ऐसे ही चले जाएंगे। We have a big game today. Do we have a helping verb here? Yes we do. हमारा हेल्पिंग वर्ब क्या है, हैव. इसको लगा दो सब्जेक्ट के आगे, मतलब वी के पहले, तो ये हो जाएगा have we a big game today. यहाँ पे हमें लगाना पड़ेगा, देखो वी हैव, अब यहाँ पे हैव जो है ना ये मेन वर्ब की तरह यूज, यूज हो रहा है। वी हैव मतलब ये एक मेन वर्ब की तरह यूज हो रहा है, इसीलिए हमें हमारा डू यूज करना पड़ेगा और हम बोलेंगे do we have a big game today, big game today. क्यों? क्योंकि यहाँ पे हैव जो है वो मेन वर्ब की तरह यूज आ रहा है। हैव मतलब होना, पास में होना। I will hit anybody who calls me names, मतलब कोई भी जो मुझे उल्टे पुल्टे नाम बुलाएगा, कॉल मी नेम्स, इसका मतलब क्या होता है, चिढ़ाना, अलग अलग नाम से जैसे बुलाना, नाम का मजाक उड़ाते हैं ना, उसे बोलते हैं कॉल मी नेम्स। सो यहाँ तुम्हारे पास हेल्पिंग वर्ब है, उसको ले जाओ सब्जेक्ट के आगे। Will I hit anybody who calls me names? Okay. She was standing on the table, ले जाओ इसको वहां पे। Was she standing on the table? The temple has been standing on a hill outside the town.
Has the temple been standing on a hill outside the town? They had hurt themselves. अब ये had को ले जाओ दे के आगे, had they hurt हम themselves, had they hurt हम themselves. अब यहाँ पे आप, अ, जो है यहाँ पे had मेन वर्ब नहीं है, हेल्पिंग वर्ब है, मेन वर्ब है हर्ट, इसीलिए हमने बोला had they hurt themselves। ठीक है, ये रहे हमारे आंसर्स। ओके, अब यहाँ ये जो हैव है ना, ये हमें कैसे पता चला कि ये मेन वर्ब है? ऐसे कि जैसे मैं यहाँ पे बोल रही हूँ वी हैव टू पेन्स, अगर मैंने बोला मेरे, हमारे पास दो पेन है, तो ये हैव यहाँ पे बता रहा है होना, तो यहाँ पे हैव आपका मेन वर्ब की तरह ही यूज हो रहा है, तो आपको सेंटेंस पढ़ के समझ में आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fill in the blank with continuous form of verb given in brackets. कौन सा continuous form? Present continuous form. Present continuous form में क्या होता है, जो भी हमारा सब्जेक्ट होता है उसके बाद हम लगाते हैं इज या एम या आर, और इज आ, और इज जो आता है वो किसके साथ आता है, ही के साथ, शी के साथ या इट के साथ या कोई भी सिंगुलर के साथ, है ना। और एम सिर्फ एक चीज के साथ आता है, वो होता है आई, और आर आता है यू, वी एंड दे, और इसके अलावा कोई भी प्लूरल। ये हमें बहुत अच्छे से पता है। तो हमारा क्या आता है, सब्जेक्ट प्लस इनको अपन बोलते हैं हेल्पिंग वर्ब प्लस आपका जो भी वर्ब है उसमें अपन आईएनजी फॉर्म लगाते हैं और बाकी का जो सेंटेंस है वैसा लिखते हैं। सो, हम इस चीज को फॉलो करेंगे, ठीक है। तो इन सेंटेंसेस को देखते हैं। He is dash for Mumbai today. अब हमारा वर्ब क्या दिया हुआ है, लीव। ही इज, ठीक है, subject plus helping verb he is. अब लीव में आईएनजी अगर लगा दोगे तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा he is leaving for Mumbai today. Okay, she is dash her time. Save में अगर आईएनजी लगा दोगे तो क्या होगा, हमें क्या करना है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, कंटिन्यूअस में हमें वर्ब का, वर्ब में आईएनजी लगाना है। तो she is subject plus helping verb is आ ही रहा है, इसके बाद हम लगा देंगे she is saving her time. The principal is, teach का क्या हो जाएगा, teaching. The principal is teaching accounts. They are dash breakfast together. Eat का क्या हो जाएगा, eating. They are eating their breakfast together. The old woman is, walk का हो जाएगा walking. The old woman is walking slowly. Right? Are we clear with this much? चलो नेक्स्ट देखते हैं। ये हमारे आंसर्स हो गए।
ओके, अब हमें प्रेजेंट परफेक्ट फॉर्म यूज करना है। Present perfect form, present perfect, present का मतलब अब परफेक्ट है मतलब या तो हैज आएगा या तो हैव आएगा, ठीक है। प्रेजेंट परफेक्ट, परफेक्ट मतलब या तो हैज आएगा या तो हैव आएगा या तो हैड आएगा और आ जाएगा वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये हमें पता है, लेकिन हमें बोल रहे हैं सिर्फ प्रेजेंट देखना है तो हैड हटा दो। मतलब क्या बचा आपका, यहाँ पे बचा आपका हैज, हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये हमें यूज करना है। तो बस चालू हो जाते हैं। वी, वी के साथ क्या लगता है भाई और बहनों, वी के साथ क्या लगता है? वी के साथ लगता है हैव, क्योंकि हम बात कर रहे हैं प्लूरल की, और हैव के बाद हमें यूज करना है वर्ब का थर्ड फॉर्म। वर्ब क्या है? विन। विन मतलब जीतना, तो विन, वन, वन, ठीक है। तो we have won the match, very easy. दूसरा देखते हैं माय ब्रदर, हम एक ही इंसान की बात कर रहे हैं तो हम क्या यूज करेंगे? हैज। तो यहाँ क्या आ जाएगा? My brother has return, returned, returned, verb का थर्ड फॉर्म हो जाएगा रिटर्न्ड। तो my brother has returned home, मेरा भाई वापस आ चुका है। They dash down the tree, अब दे के साथ क्या आएगा? प्लूरल, दे के साथ आएगा हैव, और कट तीनों फॉर्म में सेम ही रहता है तो ये रहेगा cut only, cut cut cut, ठीक है, no cutted here. The hunter dash a goat, अब हंटर एक ही है, देयर इज वन हंटर, तो हम यहाँ यूज करेंगे हैज। द हंटर हैज, किल का थर्ड फॉर्म होता है killed, the hunter has killed a goat. The girl dash great courage, अब गर्ल सिंगुलर है इसीलिए हम यूज करेंगे has. The girl has show, showed and shown, तो यहाँ पे थर्ड फॉर्म में आ जाएगा shown. The girl has shown great courage. अभी क्लियर कि हमें प्रेजेंट परफेक्ट कैसे बनाना है। परफेक्ट टेंस का मतलब होता है भाई ये आता है प्रेजेंट में, अगर पास्ट होता तो क्या हो जाता, ये प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ओके, ये रहे हमारे आंसर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Fill in the blank with past continuous form. Continuous का मतलब क्या होता है? वर्ब में आईएनजी, ये तो हमें पता है। कंटिन्यूअस का मतलब होता है वर्ब में आईएनजी, और पास्ट का मतलब क्या होता है? वॉज लगा दो हेल्पिंग वर्ब या वर लगा दो।
ठीक है, अगर आईएनजी है, कंटिन्यूस फॉर्म है, तो हेल्पिंग वर्ब आएगा ही आएगा, बिना हेल्पिंग वर्ब के कंटिन्यूस बनता ही नहीं, मना कर देता नहीं भैया नहीं बनना हमको। ठीक है, तो वॉज और वर आ गए पास्ट के। पास्ट ये हो गया पास्ट, ये हो गया कंटिन्यूस, ये होता है सिंगुलर के लिए, ठीक है, ये होता है प्लूरल के लिए। आई में भी वॉज लगता है पर यू में वर लगता है। Are we clear with this? तो देखते हैं सब्जेक्ट क्या है हमारा, हंटर वॉज। तो यहाँ तो पूरा वॉज भी दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, किल का क्या हो जाएगा, किलिंग। आप इसमें आईएनजी लगाओगे तो ये बन जाएगा killing. The cat was bite का क्या हो जाएगा, biting. The cat was biting a traveller. The inspector was catch का हो जाएगा catching. The inspector was catching a robber. She was buy का हो जाएगा buying vegetables for the family. We were plural है इसलिए हम लगा रहे हैं वर। वी वर परचेस का हो जाएगा purchasing. We were purchasing a new table. Yes, clear? ये रहे हमारे answers. I hope you got that. Next question, change the verb into past perfect form. अब अगर हमें पास्ट परफेक्ट फॉर्म में चेंज करना है, परफेक्ट का क्या मतलब होता है, हैज या हैव या हैड। ठीक है, लेकिन कौन सा परफेक्ट फॉर्म हमें बोला है, पास्ट। तो पास्ट में कौन सा यूज करेंगे हम, ये, तो ये आ जाएगा हमें हैड, और हैड के साथ हमें यूज करना है वर्ब का थर्ड फॉर्म। बस इतना ही करना है, चलो कर लेते हैं। I dash study Japanese before. I के साथ क्या लगेगा, हैड। अब इसमें सबसे अच्छी बात ये होती है ना पास्ट में कि वो ज्यादा भेदभाव नहीं करता, आई हो, यू हो, मी, वी, एनीथिंग, अपन को लगाना है हैड। तो अपन यहाँ पे लगा देंगे आई हैड, और यहाँ पे स्टडी का क्या हो जाएगा, थर्ड फॉर्म स्टडीड। ओके, सो ये हो जाएगा स्टडीड। आई, अरे प्लीज भाई ऐसा ना करो, हाँ, आई हैड स्टडीड। ओके, अब यहां बताओ, she dash bake a lot before, तो शी के बाद क्या लगेगा, परफेक्ट मतलब हैड, पास्ट की बात करें इसलिए, और बेक का हो जाएगा बेक्ड। ठीक है, थर्ड फॉर्म बेक्ड ही होता है। We dash a lot of trouble, have का हो जाएगा हैड, कुछ भी नहीं है, बस यही मेन वर्ब है यहाँ पे। Bhumika dash many people at the club. Bhumika, अब हैड लगा दो, नो का क्या हो जाता है, नो, न्यू, नोन, तो ये हो जाएगा known. She had known are many people at the club. They dash English before they had move to Canada. Canada से, कनाडा मूव होने से पहले उन्होंने इंग्लिश पढ़ चुके थे वो लोग, तो दे के साथ लगा दिया हैड और स्टडी का हो जाएगा स्टडीड।
That's it, very simple. हम समझ चुके हैं अभी तक तो अच्छे समझ में आ गया भाई। परफेक्ट मतलब हैज हैव हैड, ठीक है। अब जो टेंस बोल रहे हैं वो लगा दो। मान लो फ्यूचर बोला तो फ्यूचर के साथ विल हैव लगा दो, विल लगा दो आगे, क्योंकि उसमें फ्यूचर में अब पास्ट हो ही नहीं सकता ना, तो हैड का कोई सीन ही नहीं है। और चाहे सिंगुलर हो प्लूरल हो वो हैव ही लेता है, ठीक है। उसका भी हमारे पास अभी क्वेश्चन आएगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन अलग है, अब आप लोग थोड़ा एक लेवल और ऊपर जा रहे हो। Change the following sentences as mentioned in the parenthesis. Parenthesis का मतलब होता है ब्रैकेट्स। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि इस सेंटेंस को पास्ट में चेंज कर दो। पहले तो देखो सेंटेंस कौन से टेंस का है। The students play with the toys, बच्चे टॉयज से खेलते हैं। प्ले वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये हमारा एक सिंपल प्रेजेंट टेंस का सिचुएशन है। इसे तुम अगर पास्ट में करना चाहते हो तुम्हें इसे वर्ब को सेकेंड फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा। ये हो जाएगा the students played with toys, खत्म बात। प्ले का कर दिया प्लेड, ठीक है। अब यहाँ पे द सन शोन ब्राइटली, देखो शोन वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, शाइन शोन, ठीक है, ये वर्ब का सेकेंड फॉर्म है। अब इसको तुम्हें प्रेजेंट में चेंज करना है तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में लेके आ जाओ। हेल्पिंग वर्ब तो है नहीं कोई सा, तो ये हो जाएगा द सन। अब सन सिंगुलर है और सिंगुलर के साथ हमें वर्ब में एस लगाना पड़ता है, तो ये हो जाएगा शाइन्स, द सन शाइन्स ब्राइटली। ये ध्यान रखने वाली बात है, जब भी कोई से भी टेंस को प्रेजेंट में, स्पेशली सिंपल प्रेजेंट में जब चेंज कर रहे हो तो वर्ब में एस लगेगा या नहीं लगेगा, it depends on your subject. Subject singular है तो लगेगा, सब्जेक्ट प्लूरल है तो नहीं लगेगा। My mother goes to the market, मेरी मदर मार्केट जाती है। गोज मतलब सिंपल प्रेजेंट की बात हो रही है, इसे हमें चेंज करना है फ्यूचर में। फ्यूचर में क्या लगाना पड़ता है, हमें विल लगाना पड़ता है। तो my mother will go to the market, यहां हो जाएगा will go to the market. My mother future लगा दिया, और फ्यूचर के साथ हमेशा हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा, लगाते हैं, no E S no D nothing. तो my mother will go to the market. They will go to the party this evening. They will go, will मतलब हम कौन से टेंस की बात कर रहे हैं, फ्यूचर की बात कर रहे हैं। तो अगर हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं और हमें कंटिन्यूस, फ्यूचर में ही कंटिन्यूस की बात करनी है, फ्यूचर कंटिन्यूस का फंडा होता है सब्जेक्ट प्लस आपका आ जाता है विल, उसके साथ आप ऐड कर देते हो बी, और कंटिन्यूस है इसलिए वर्ब में आईएनजी फॉर्म आ जाता है। तो देखो हमारे पास विल तो है, और वर्ब क्या है हमारा? गो। तो ये हो जाएगा दे विल लगा दिया, उसके साथ लगा दिया बी और गो का बना दिया going. They will be going to the party this evening. They will be going to the party this evening. My sister wakes up at six o'clock. मेरी जो बहन है वो सुबह छह बजे उठती है। वेक्स मतलब ये सिंपल प्रेजेंट टाइम का सेंटेंस है, इसे आपको पास्ट में करना है तो वेक का कर दो वोक अप, खत्म। पास्ट में हमने वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज कर लिया। My sister wakes up at six o'clock, my sister woke up at six o'clock. Easy easy, okay. ये रहे आपके आंसर्स, राइट। अब देखो, आई बॉट अ कंप्यूटर, इसको मुझे चेंज करना है फ्यूचर टेंस में। I bought a computer, bought मतलब बाय, बॉट बॉट। तुम यहाँ पास्ट की बात कर रहे हो, तुम्हें चेंज करना है फ्यूचर में। फ्यूचर में करोगे तो क्या हो जाएगा, आई सब्जेक्ट को वैसे का वैसे लिख दो और फ्यूचर का मतलब होता है उसके बाद लगा दो विल, ठीक है। वर्ब क्या है, खरीदना, तो इसका फर्स्ट फॉर्म हो जाएगा बाय। सो ये हो जाएगा I will buy a computer. I will go to the market next week, अगले वीक मैं मार्केट जाऊंगा। ये है फ्यूचर की बात, मुझे इसे फ्यूचर कंटिन्यूस में चेंज करना है। कंटिन्यूस में अभी अभी बताया था सब्जेक्ट क्या है तुम्हारा, आई। आई के बाद तो हमेशा विल लगेगा क्योंकि फ्यूचर है। अब कंटिन्यूस में बी लगा देते हैं और वर्ब क्या है, गो, और गो में हम लगा देंगे आईएनजी क्योंकि हम कंटिन्यूस की बात कर रहे हैं। तो ये हो जाएगा I will be going to the market next week. The teacher taught me a new lesson. Teacher ने मुझे एक नया लेसन सिखाया, ब-, मतलब आपको टीच किया। टीच का पास्ट फॉर्म होता है टॉट, तो ये पास्ट का है, इसे पास्ट कंटिन्यूस में चेंज करना है। कंटिन्यूस में हमारा आता है हेल्पिंग वर्ब, वॉज या वर, और उसके बाद हम लगा देते हैं आईएनजी। तो सब्जेक्ट क्या है, द टीचर, तो द टीचर को ऐसे का ऐसे ही लिख दो, द टीचर। अब तुम्हें लगाना है या तो वॉज या तो वर। अब इसमें क्या लगेगा, पास्ट की बात कर रहे हैं, पास्ट कंटिन्यूस है, तो हम टीचर सिंगुलर है तो हम लगा देंगे वॉज। अब वॉज के बाद काम क्या हो रहा है, पढ़ाने का। टॉट का फर्स्ट फॉर्म हो जाएगा टीच, जिसमें हम लगा देंगे आईएनजी, तो ये हो जाएगा teaching. The teacher was teaching me a new lesson, me a new lesson.
खत्म। तो मैं देखो सिंपल सी बात है, तुम्हें यहाँ पे इतना पता होना चाहिए कि अगर मैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस की बात कर रही हूँ तो वर्ब लगेगा is am are on the basis of singular and plural और वर्ब में आईएनजी लग जाएगा। पास्ट की बात कर रही हूँ तो फॉर्म क्या लगेगा आपका, वर्ब, हेल्पिंग वर्ब लगेगा वॉज या वर। अब यहाँ पे एक ही टीचर थी तो हमने लगा दिया वॉज और उसके बाद पास्ट के जो आपका फॉर्म है, जो आपका वर्ब है, उसमें लगा दिया हमने आईएनजी। नेक्स्ट क्या है, Raman is going for the movie. Raman is, is मतलब होता है प्रेजेंट, गोइंग आईएनजी लग रहा है मतलब कंटिन्यूस है। ये क्या है, प्रेजेंट कंटिन्यूस, ठीक है। इसे हमें बनाना है सिंपल प्रेजेंट में। सिंपल प्रेजेंट में आप हटा दो वर्ब को, हटा दिया, और आईएनजी को भी हटा दो, हटा दिया, और उसमें सिंगुलर है तो आपको ईएस लगाना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा Raman goes for the movie, खत्म। Raman goes for the movie. Okay. My sister won dance competition, मेरी जो बहन है वो डांस कंपटीशन जीत गई थी, मतलब जीती थी। अब इसको मुझे फ्यूचर में बनाना है तो माय सिस्टर के सब्जेक्ट के बाद लगा दो will, my sister will, past form हटा के लगा दो प्रेजेंट फॉर्म विन, खत्म। My sister will win dance competition, मेरी सिस्टर डांस कंपटीशन जीतेगी, ठीक है। ओके, ये रहे हमारे आंसर्स। अब transform the following present continuous sentences into past continuous. अब हम इन प्रेजेंट कंटिन्यूअस को बनाएंगे पास्ट कंटिन्यूअस, जो कि बहुत ही इजी है। हमें पता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में क्या होता है, आपका जो सब्जेक्ट होता है उसके बाद आता है या तो इज या तो एम या तो आर और वर्ब में आईएनजी लग जाता है प्लस बाकी का सेंटेंस। ये हमें पता है ये क्या है प्रेजेंट में। पास्ट में हो जाता है सब्जेक्ट प्लस वॉज आ जाता है या वर आ जाता है प्लस वर्ब का आईएनजी फॉर्म और बाकी का सेंटेंस। तो बेसिकली सिर्फ आपका हेल्पिंग वर्ब बदलता है, ठीक है। सिंगुलर के लिए आप यूज करते हो इज या एम और प्लूरल के लिए आप यूज करते हो आर। यहाँ पे सिंगुलर के लिए इज वॉज, प्लूरल के लिए वर, ठीक है। क्वेश्चन देख लेते हैं। The peon rings the bell, मतलब प्यून जो है, प्यून रिंग्स द बेल। अब यहाँ पे ये सिंपल प्रेजेंट है, ये कंटिन्यूस नहीं है, ये सिंपल प्रेजेंट है, ये वाला जो सेंटेंस है, ठीक है, सिर्फ ये वाला सेंटेंस। तो यहाँ पे देखो the peon rings the bell, subject ये है। अब यहाँ पे हो जाएगा प्लस हम लगा देंगे द प्यून, ठीक है। अब इसके साथ आप लगा दोगे वॉज और लगा दोगे ringing, the peon was ringing the bell. अब ये है पिकॉक इज डांसिंग, ये तुम्हारा प्रेजेंट कंटिन्यूस का है। इसकी जगह क्या आ जाएगा, वॉज, तो ये हो जाएगा पिकॉक वॉज डांसिंग, खत्म, peacock was dancing. He is cutting hair, वो बाल काट रहा है, इसकी जगह क्या आ जाएगा? वॉज। सिर्फ हमें ये चेंज करना है, तो ये हो जाएगा he was cutting hair. Dogs are barking, बहुत सारे डॉग की बात कर रही हूँ, डॉग्स की बात कर रही हूँ, तो ये dogs were barking. Birds are flying, are की जगह हो जाएगा birds were flying, and that is it, we are sorted here. ये रहे हमारे आंसर्स। ओके, ये द प्यून इज नहीं sorry was ringing the bell, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस को फ्यूचर कंटिन्यूअस में चेंज करना है। इसका मतलब subject plus is am are plus verb का जो आईएनजी फॉर्म होता है, जो कि हमारा प्रेजेंट कंटिन्यूअस का है, इसमें एक चेंज आएगा, इज एम आर की जगह आ जाएगा विल बी और वर्ब का आईएनजी फॉर्म लग जाएगा और ये बन जाएगा फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस। तो हम स्टार्ट करते हैं, दे आर प्लेइंग क्रिकेट। अब सब सेम है, बस हमें ये हेल्पिंग वर्ब चेंज करना है, तो ये आर को हटा के लगा दो will be, they will be playing cricket. अब यहाँ है ही इज सिटिंग इनसाइड, इसको हटा के लगा दो विल बी, तो ये क्या हो जाएगा, he will be sitting inside. I am waiting for him, I will be waiting for him. The boys are swimming, the boys will be swimming. I am studying, I will be studying. And that's it. This is your future continuous tense. Okay? So guys, that's it. I hope हमने जितने आपके इसमें फोर्थ स्टैंडर्ड में आपको ज़्यादा परफेक्ट कंटिन्यूस वो सब नहीं पूछेंगे, ठीक है। मैक्सिमम क्वेश्चंस क्या आएंगे कि क्वेश्चंस को नेगेटिव में चेंज करो या इंटरोगेटिव में चेंज करो, या आपको जैसे टेंसेस को पूछेंगे कि बताओ ये कौन से टेंस का है, या आपको बोलेंगे इस टेस्ट को इस टेंस में चेंज करो जो हमने लास्ट में देखा, और या तो फिल अप द ब्लैंक्स आ जाएगा कि क्या पर्टिकुलर टेंस लगेगा। Once you will go to fifth standard तो आपका स्टैंड थोड़ा सा लेवल बढ़ जाएगा। इफ इन केस आपको लगता है नहीं मैम ऑलरेडी हमको जो है हायर लेवल के क्वेश्चंस हैं, नो वरीज, फिफ्थ स्टैंडर्ड की जो टेंसेस की एक्सरसाइजेस हैं आप उनको चेक कर लेना, ठीक है, and you will be sorted. Thank you so much guys, I will see you in my next video.